तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के उर्दू फॉर बिगनर यानी कि ufb का part 12 है, जिसमें मैं आप लोगों को उर्दू के दो अक्षर से मिलकर बने ई मात्रा वाले शब्द को लिखना और पढ़ना बताऊंगी। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है, इसीलिए आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो कुछ भी बताने वाली हूँ और जो कुछ भी समझाने जा रही हूँ उसको आप लोगों को ध्यान से सुनना है और समझना है पूरे फोकस के साथ, क्योंकि अब आप लोगों का लेसन जो है ना धीरे धीरे टफ हो रहा है। पहले आ मात्रा वाले शब्द को पढ़ना लिखना सीखे, अब ई मात्रा वाले शब्द आप लोग पढ़ेंगे, फिर ऊ मात्रा वाले, मतलब धीरे धीरे आप लोग का लेसन क्या हो रहा है, टफ होते जा रहा है। ठीक है, सभी तरह के मात्रा वाले शब्द को जब आप लोग उर्दू में लिखना और पढ़ना सीख जाएंगे तो कहीं पर भी उर्दू का शब्द लिखा हो, चाहे कोई भी उर्दू का सेंटेंस लिखा हो, आप आसानी से पढ़ पाएंगे। तो सबसे बड़ी चीज़ होती है प्रैक्टिस। ठीक है, जो कुछ भी मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ उस पर प्रैक्टिस कीजिए, उसको प्रैक्टिस कीजिए। आ मात्रा वाले दो तीन चार अक्षर से मिलकर बने शब्द को मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, तो उसको लिख कर बोल कर प्रैक्टिस कीजिए। कहीं पर भी देखिए कि उर्दू में अगर आ मात्रा वाला शब्द लिखा है कहीं पर भी, उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। दो अक्षर का हो, तीन अक्षर का हो, चार अक्षर का, मतलब कहीं पर भी उर्दू का शब्द लिखा हो उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए। ठीक है, प्रैक्टिस कीजिए लिखने की और पढ़ने की। तो जितना ही ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आप उर्दू के शब्द को गेन कर पाएंगे, अपने अंदर ग्रहण कर पाएंगे। ठीक, तो प्रैक्टिस मैटर्स मच, प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा मैटर करता है। जितना ही ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आप उर्दू को समझ पाएंगे। समझ रहे हैं बात को? ठीक है, तो अब हम लोग समझते हैं ई मात्रा वाले शब्द को कैसे लिखा जाता है और कैसे पढ़ा जाता है उर्दू में। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाना मत भूलिएगा। ठीक, और उसके बाद से आप लोग को वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर करना है और लाइक करना है, लाइक एक ही बार करना है। ठीक, तो चलिए without any delay let's get started. देखिए, सबसे पहला ई मात्रा वाला शब्द जो है वो है चाची। शब्द को उर्दू में क्या कहते हैं मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। शब्द को उर्दू में उर्दू में कहते हैं लफ्ज़। ठीक, तो पहला जो लफ्ज़ है वो है चाची। देखिए, पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा है, चा यानी कि आ, और दूसरे वाले अक्षर में यानी कि लास्ट वाले अक्षर में ई की मात्रा है, ची यानी कि ई। ठीक, कुछ ऐसे भी शब्द हैं जिसके सिर्फ शुरू वाले अक्षर में आ की ई की मात्रा है। देखिए, जैसे कि मी, यानी कि इसमें पहला वाला जो अक्षर है इसमें ई की मात्रा है, उसके बाद से रा और लास्ट वाला अक्षर में आ की मात्रा है। ठीक है, और कुछ ऐसे भी हैं जिसके शुरू वाले अक्षर में ई की मात्रा तो है लेकिन लास्ट वाला अक्षर यानी कि दूसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा नहीं है। ठीक, मतलब सभी तरह के शब्द को जो कि ई मात्रा से मिलकर बने हुए उसको मैं लिख दी हूँ और सभी तरह के शब्द को मैं आप लोगों को पढ़ना और लिखना बताऊंगी। ठीक, तो सबसे पहले चाची देखिए कैसे लिखा जाता है उर्दू में। मैं आप लोगों को क्या बताई हूँ कि सबसे पहले सोचना है कि च को उर्दू में क्या कहते हैं। सबसे पहला अक्षर जो है उसको सोचना है कि उर्दू में क्या कहते हैं। तो सबसे पहला अक्षर क्या है? च। तो च को उर्दू में क्या कहते हैं? तो च को उर्दू में चे कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट चे लिख दीजिए। चे से तो च हो गया, देख रहे हैं चे इसी तरह लिखा जाता है, आप लोगों को मालूम भी होगा क्योंकि आप अब बिगनर से धीरे धीरे हाई लेवल पर होते जा रहे हैं, तो इतना तो मालूम ही होगा। ठीक, चे से तो चा हो गया, बट हमको चा बनाना है, चाची है ना, तो चा बनाने के लिए आप लोग क्या करेंगे, चे में अलिफ जोड़ेंगे। क्या जोड़ेंगे? चे में अलिफ जोड़कर चा होता है। तो देखिए चे में आप अलिफ जोड़ देंगे। फिर उसके बाद से क्या है, ची है। तो फिर सोचिए कि चा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो आप लोग जानते ही हैं चे कहते हैं, अभी तो मैं बताई। तो फिर से यहाँ पर चे लिख दीजिए। ठीक, चे से चा हो गया, बट यहाँ पर ची है। अब इसको ई की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए आप लोग क्या करेंगे, आ की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए आप लोग अलिफ लगा दे रहे थे। माँ बनाना है तो मीम में अलिफ जोड़ दीजिए, माँ हो जाएगा। चा बनाना है तो चे में अलिफ जोड़ दीजिए, चा हो जाएगा। ना बनाना है नून में अलिफ जोड़ दीजिए, ना हो जाएगा। बट ई की मात्रा में कैसे कन्वर्ट करेंगे, हमको ची बनाना है तो हम लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो ची बनाने के लिए चे में ये जोड़ा जाता है। क्या जोड़ा जाता है? छोटी ये। ठीक, किसी भी शब्द को, किसी भी अक्षर को, चाहे वो कोई भी अक्षर क्यों ना हो, तो हो, काफ हो, जो हो, मतलब कोई भी अलिफ से लेकर बड़ी ये तक कोई भी अक्षर क्यों ना हो, उसको ई की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ये छोटी ये लगा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, चाची। तो चा बनाने के लिए चे में अलिफ जोड़ दिए और ची बनाने के लिए चे में ये जोड़ दिए। रूल यही है कि सबसे पहले इन दोनों को जोड़िए, फिर इन दोनों को जोड़िएगा। तो चे में अलिफ जोड़कर चा बनाइए, उसके बाद से चे में ये जोड़कर ची बनाइएगा, तब ना होगा चा ची। ठीक है, तो इन दोनों को सबसे पहले जोड़िए। आप लोग जानते हैं कि चे का सिर्फ ये ऊपर वाला 50% यानी कि आधा पार्ट उठाया जाता है, सिर्फ ऊपर वाला ये, तो इतना पार्ट उठा लीजिए। देखिए ये चे से चा हो गया। चा बनाने के लिए ये जो अलिफ है इसमें जोड़ दिए, तो चे में अलिफ जोड़कर चा बना दिए। अब इन दोनों को जोड़कर ची बना देना है, बस बात ख़त्म। तो जोड़ेंगे कैसे इन दोनों को? अब देखिए ये जो चे है, अभी मैं आप लोगों को बताई, सिर्फ ऊपर वाला ये आधा वाला पार्ट उठाया जाता है, तो इतना उठा लीजिए। तो ये हो गया फिर से चे से चा। अब ये लगा देना है तो ई की मात्रा में कन्वर्ट हो जाएगा। चे में ये जोड़ देंगे तो ची हो जाएगा। तो देखिए इस चे में ये जो है ये, ये पूरा का पूरा ये ले जाकर यहाँ पर लास्ट में जोड़ देंगे। देखिए चे से तो चा हो गया और ये जो पूरा का पूरा ये है छोटी ये, ये ले जाकर ऐसे इसी चे में जोड़ दिए, तो चे में ये जोड़कर ची हो गया। तो चा प्लस ची, चाची। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। इसी तरह बाकी सभी शब्द को यानी कि बाकी सभी लफ्ज़ को आप आसानी से लिख पाएंगे। देखिए मामी, मामी में सबसे पहला अक्षर है माँ। तो सबसे पहले सोचिए कि माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो माँ को उर्दू में मीम कहते हैं। किस तरह लिखा जाता है, तो ये देखिए मैं लिख दी, मीम से माँ प्लस माँ बनाना है ना, तो माँ यानी कि आ की मात्रा में कन्वर्ट कन्वर्ट करने के लिए अलिफ जोड़ते हैं, यानी कि इसमें भी आप लोग क्या जोड़ेंगे, माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे, अलिफ जोड़ दिए। उसके बाद से है मी, तो फिर सोचिए कि माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो मीम कहते हैं, तो यहाँ पर फिर से मीम लिख दीजिए, ठीक है। प्लस अब मीम से तो माँ हो गया, बट हमको इसको मी यानी कि ई के मात्रा में कन्वर्ट करना है, तो ई के मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो छोटी ये जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर भी मीम में क्या करेंगे, छोटी ये जोड़ देंगे, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले मीम में अलिफ जोड़कर माँ बनाइए, फिर उसके बाद से मीम में ये जोड़कर मी बनाइएगा, तो माँ प्लस मी मामी हो जाएगा, ठीक। तो जोड़िए, देखिए आप लोग जानते हैं मीम का ये जो बिंदु वाला पार्ट है यानी कि आधा पार्ट इतना ही उठाया जाता है, ये डंटा वाला पार्ट छोड़ दिया जाता है, सिर्फ बिंदु बिंदु वाला पार्ट उठाया जाता है। तो ये देखिए मीम से माँ हो गया, ठीक है, मीम से माँ। अब इसको माँ बनाने के लिए जो अलिफ है इसी में ले जाकर जोड़ देंगे, तो मीम में अलिफ जोड़कर क्या हो गया, माँ हो गया। और मीम अब इन दोनों को जोड़कर मीम में ये जोड़कर अब मी बनाना है, तो देखिए मीम का फिर से इतना ही पार्ट उठाएंगे बिंदु वाला, तो ये देखिए मीम से माँ हो गया। अब इसको मी बनाना है यानी कि ये ये जोड़ देना है छोटी ये, तो ये पूरा का पूरा ये जो है ना यहीं पर लाकर ऐसे जोड़ देंगे। देखें ये पूरा का पूरा ये आकर ऐसे जुड़ गई, तो मीम में ये जोड़कर मी, तो माँ प्लस मी मामी। देखिए कितना सिंपल। आगे बढ़िए दादी, दादी भी तो और भी ज़्यादा सिंपल है लिखना। देखिए दा, सबसे पहले सोचिए कि दा को उर्दू में क्या कहते हैं, तो दा को उर्दू में दाल कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट दाल लिख दीजिए, लिखना बहुत ज़्यादा आसान है। बस जैसे कि आप लोग मैथ में ग्रेटर देन लेस देन नहीं देते हैं, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर देना है, ठीक है। दाल से दा हो गया। अब इसको दा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे यानी कि आ की मात्रा में कन्वर्ट कर दिए, दा हो गया। अब उसके बाद से दी है, तो फिर दा को उर्दू में क्या कहते हैं, दाल कहते हैं, तो फिर यहाँ पर दाल लिख दीजिए प्लस। अब इसको ई यानी कि दी की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए क्या जोड़ेंगे, ये जोड़ेंगे, छोटी ये, जिस तरह इन सभी में जोड़े उसी तरह यहाँ पर भी छोटी ये जोड़ दीजिए। सबसे पहले इन दोनों को जोड़ना है, फिर इन दोनों को जोड़ना है, आप लोग अब समझ चुके होंगे। तो सबसे पहले दाल में अलिफ जोड़कर दा बनाइए। तो देखिए ये जो दाल है पूरा का पूरा दाल लिख देना है और अलिफ को ले जाकर इसके पास में चिपका देना है, तो दाल में अलिफ जोड़कर दा हो गया, बस बात ख़त्म। इसमें जुड़ेगा नहीं, बस चिपका देना है दोनों को पास में ले जाकर, ठीक है। तो ये हो गया दाल में अलिफ जोड़कर दा, और ये जो दाल है अब इन दोनों को जोड़कर दी बनाना है, तो इस दाल को यहाँ पर लाइए, दाल से दा हो गया। अब इसी में ये छोटी ये है ले जाकर चिपका दीजिए, तो दाल में ये जुड़कर यानी कि चिपक कर क्या हो गया, दी हो गया। तो दा प्लस दी, दादी, सिंपल। आगे बढ़िए, का की। तो सबसे पहले आप लोग सोचिए कि का यानी कि क को उर्दू में क्या कहते हैं। तो क को उर्दू में काफ कहते हैं, आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। तो यहाँ पर फटाफट काफ लिख दीजिए। काफ से क हो गया, बट का है ना, आ की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए अलिफ जोड़ दिए, प्लस की है, तो क को उर्दू में काफ कहते हैं। उसके बाद से इसको ई यानी कि की की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे, तो ये छोटी ये जोड़ दिए। ठीक, सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर का बनाइए, फिर इन दोनों को जोड़कर की बनाइएगा। ठीक, तो ये देखिए सबसे पहले ये जो काफ का आप लोग जानते हैं, ये 50% पार्ट, इतना ही पार्ट उठाया जाता है, इतना पार्ट छोड़ दिया जाता है, इतना ही पार्ट उठाया जाता है। तो देखिए इतना पार्ट आप लोग उठा देंगे, और ये जो सीधा वाला पार्ट है, डंटी वाला पार्ट, इसको बस यहाँ पर ऐसे आप लोगों को गोल कर देना है, कोई चेंजेस नहीं होता है। बस ये जो है बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर वैसे है, बस ये सीधा वाला जो डंटी वाला पार्ट है इसको बस यहाँ पर हल्का सा कर्व गोल कर दिया जाता है ऐसे। ठीक, तो ये हो गया काफ से का, बट इसको का बनाना है तो का बनाने के लिए जो अलिफ है ले जाकर इसी में जोड़ दीजिए। तो काफ में अलिफ जोड़कर का हो गया। अब इन दोनों को जोड़कर की बनाइए। देखिए काफ का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो काफ का इतना ही पार्ट उठा लीजिए। ठीक, जिस तरह है यहाँ पर ये जो डंटा वाला पार्ट है ये कर्व नहीं लेगा, जिस तरह ये डंटा वाला पार्ट है उसी तरह यहाँ पर ऐसे आ जाएगा। ठीक, तो काफ से क हो गया। अब इसको की बनाना है, यानी कि ये छोटी ये जो है लाकर जोड़ देना है, तो इसको छोटी ये को पूरा का पूरा ले जाकर ऐसे जोड़ दीजिए, कोई चेंज नहीं है। ये जो छोटी है जिस तरह है उसी तरह यहाँ पर लाकर ऐसे जोड़ दिया। तो काफ में ये जोड़कर क्या हो गई, की हो गई। तो का प्लस की, का की। ठीक, आगे बढ़िए, नानी। नानी में सबसे पहला अक्षर है ना, तो ना को उर्दू में क्या कहते हैं, नून कहते हैं। तो यहाँ पर फटाफट नून लिख दीजिए। नून से ना हो गया, बट ना बनाना है तो अलिफ जोड़ेंगे, फिर ना नी है तो ना को उर्दू में नून कहते हैं, नून से ना हो गया, बट इसको नी बनाना है तो छोटी ये जोड़ेंगे। आप लोग जानते हैं कि नून का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, यानी कि 50% पार्ट उठाया जाता है, इतना ही पार्ट नून का। ठीक है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए नून का। देखिए ये नून से ना हो गया, 50% उठाए हैं इधर का। ठीक है, नून से ना हो गया। उसके बाद इसको ना बनाना है तो अलिफ ले जाकर इसमें जोड़ देंगे, तो नून में अलिफ जोड़कर क्या हो गया, ना हो गया। अब उसके बाद से फिर नून में ये जोड़कर नी बनाना है, तो फिर नून का जो है ना इतना ही पार्ट उठाएंगे जितना पार्ट आप लोग यहाँ पर 50% पार्ट उठा लेना है। ठीक, आधा पार्ट आधा भाग। तो देखिए नून का ये आधा भाग उठा लिए, फिर नून से ना हो गया और उसके बाद से इसी में आप लोगों को ये जोड़ देना है। तो ये जो है ये पूरा का पूरा लास्ट में ऐसे आकर जुड़ जाएगी। तो देखिए नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया और इस नून में ये ये जुड़ गई, यानी कि नून में ये जुड़कर नी हो गई। तो ना प्लस नी, नानी। आगे बढ़िए काली। काली में सबसे पहला अक्षर क्या है? का। तो क को उर्दू में क्या कहते हैं? तो क को उर्दू में काफ कहते हैं। तो यहाँ पर काफ लिख दीजिए। काफ से क हो गया और उसके बाद से इसको का बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। उसके बाद से ली है तो लॉ को उर्दू में क्या कहते हैं? लाम कहते हैं। तो यहाँ पर लाम लिख दीजिए। अब इसको ली बनाना है तो इसमें भी क्या जोड़ देंगे? छोटी ये जोड़ देंगे, ली हो जाएगा। ठीक, सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर का बनाइए, फिर इन दोनों को जोड़कर ली बनाइएगा, फिर काली हो जाएगा आसानी से। तो आप लोग जानते हैं काफ का ये फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है। तो देखिए काफ ये है और ये जो डंटा वाला पार्ट है बस इसको ऐसे गोल कर देना है, कर्व कर देना है। ठीक, तो काफ से क हो गया और उसके बाद से का बनाने के लिए जो अलिफ है ले जाकर इसी में जोड़ देंगे। ठीक, तो काफ में अलिफ जुड़कर का हो गया। अब उसके बाद से आप लोग को इन दोनों को जोड़कर ली बनाना है। तो आप लोग जानते हैं लाम का ये जो डंटा वाला पार्ट है इतना ही उठाया जाता है, फिफ्टी परसेंट पार्ट। तो इतना पार्ट आप लोग को उठा लेना है। देखिए उठा लिए इतना। ठीक है, तो लाम से ल हो गया। अब इसको ली बनाने के लिए जो छोटी है वो पूरा छोटी ये जो है इसको पूरा का पूरा जोड़ देंगे। तो देखिए ऐसे जोड़ दिए, जिस तरह है उसी तरह मैं लाकर ऐसे जोड़ दी। तो काफ में अलिफ जोड़कर का, लाम में ये जोड़कर ली, का ली, काली। ठीक, आगे बढ़िए रानी। रानी में सबसे पहला अक्षर क्या है? रा है। रा को उर्दू में क्या कहते हैं? रे कहते हैं। रे से रा हो गया, बट इसको रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस नी है, नौ को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर नून लिख दीजिए, प्लस इसको नी बनाना है तो छोटी ये जोड़ दीजिए। ठीक है, अब इन दोनों को जोड़िए, रे में अलिफ जुड़कर रा बनाइए। तो देखिए रे से रा हो गया और इसी में अलिफ ले जाकर चिपका दीजिए, तो रे में अलिफ जुड़कर रा हो गया। नून का ये फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, तो नून का ये फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लीजिए। देखिए उठा लिए, नून से ना हो गया, बट इसको नहीं बनाना है तो ये जो छोटी ये है पूरा का पूरा ले जाकर ऐसे जोड़ दीजिए, तो नून में ये जोड़कर नी हो गया, तो रा नी रानी। आगे बढ़िए साली। सीन से सौ होता है तो यहाँ पर सीन लिख दीजिए, सीन से तो सौ हो गया, बट सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ली है, लौ को उर्दू में लाम कहते हैं तो यहाँ पर लाम लिख दीजिए, ली बनाना है तो इसमें छोटी ये जोड़ दीजिए। अब फटाफट कीजिए, आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे कन्वर्ट करना है, मतलब कैसे लिखना है। ठीक है, सीन में अलिफ जुड़कर सबसे पहले सा बनाइए। सीन का ये फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए ध्यान रखना है कि तीन ठो ये कोना नोक निकलना चाहिए, ये जो तीन ठो निकला हुआ है वो निकलना चाहिए। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का सीन से सौ, बट इसको सा बनाने के लिए इसी में अलिफ जोड़ दिए, सीन में अलिफ जोड़कर सा हो गया। और लाम का इतना ही पार्ट उठाया जाता है, तो लाम का इतना यानी कि फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लीजिए और इसी में लाम को ली बनाने के लिए ऐसे ये जो ये है छोटी ये ले जाकर जोड़ दीजिए, तो लाम में ये जोड़कर ली हो गई, तो सा प्लस ली साली। आगे बढ़िए बाकी, तो बे से ब होता है तो यहाँ पर बे लिख दीजिए, ब को उर्दू में बे कहते हैं, तो बे से ब हो गया, बट इसको बा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, की है तो क, देखिए कौन सा वाला की है, नीचे बिंदु वाला क है, ठीक है, कौन सा वाला क है, नीचे बिंदु वाला क, तो इसके लिए कौन सा काफ यूज़ करेंगे, ये वाला काफ, ठीक। तो ये हो गया आप लोग का काफ से क, और उसके बाद से इसको की, ई की मात्रा में कन्वर्ट करना है तो ये जोड़ देंगे छोटी ये, ठीक है। सबसे पहले इन दोनों को जोड़कर बा बनाइए। आप लोग जानते हैं बे का इतना 50% पार्ट उठाया जाता है, तो बे का 50% पार्ट उठा दिए, बे से बा हो गया। अब इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, बा हो गया, बे में अलिफ जोड़कर बा। काफ का आप लोग जानते हैं इतना 50% पार्ट, ये गोल वाला पार्ट उठाया जाता है, तो गोल वाला पार्ट उठा दीजिए, दो ठो ऊपर नुक्ता दे दीजिए, काफ से क हो गया, और छोटी ये जो है वो पूरा का पूरा ले जाकर काफ में जोड़ दीजिए, तो काफ में ये जुड़कर क्या हो गया, की, तो बा प्लस की बाकी। कितना आसानी से लिखा गया बाकी। देखिए बाकी इसी तरह लिखा जाता है। आगे बढ़िए लाठी, सबसे पहला अक्षर है लॉ, लॉ को उर्दू में लाम कहते हैं, लाम से ला हो गया, बट ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस ठी, ठा को उर्दू में क्या कहते हैं, जिस तरह टी से टा और टी में एच जोड़कर यानी कि टी एच से ठा, इन द सेम वे टे से टा, उर्दू में टे से टा और टे में एच यानी कि हे जोड़कर, टे में एच जोड़कर क्या हो जाता है, ठ। तो देखिए ठ इस तरह लिखा जाता है, ये जो ऊपर है ये बी की तरह बनाया जाता है ऐसे, बस छोटा बी यहाँ पर बनाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया ठ, प्लस इसको ठी बनाना है ना, तो छोटी ये इसमें जोड़ दीजिए। अब इन दोनों को जोड़कर सबसे पहले ला बनाइए। तो आप लोग जानते हैं लाम का ये 50% पार्ट उठाया जाता है, उठा लिए, लाम से ला हो गया, इसी में अलिफ जोड़ दिए ये वाला, ठीक है। तो लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया। उसके बाद से ये ठ है, पूरा का पूरा ठ यहाँ पर लिख दीजिए, और ये जो ये छोटी ये है ये पूरा का पूरा लाकर इसमें जोड़ दीजिए, तो ठ में ये जोड़कर ठी हो गई, तो ला प्लस ठी लाठी। देखिए कितना आसानी से लिखा गया, ठीक। आगे बढ़िए साथी, साथी में सबसे पहला अक्षर है सौ, सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, तो यहाँ पर सीन लिख दीजिए, सीन से सा हो गया, बट इसको सा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। थ है यानी कि थी है, तो थ को उर्दू में क्या कहते हैं, जिस तरह टी टी से त और टी एच से यानी कि टी में एच जोड़कर थ होता है, इन द सेम वे उर्दू में ते से त और ते में एच यानी कि हे जोड़कर थ होता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर थ लिख दी मैं, इस तरह थ लिखा जाता है, थ हो गया, प्लस इसको थी बनाने के लिए क्या जोड़ेंगे इसमें, छोटी ये, तो छोटी ये जोड़ दिए। सबसे पहले सीन में अलिफ जोड़कर सा बनाइए, सीन का ये 50% पार्ट उठाया जाता है, सीन का 50% पार्ट उठा लीजिए, सीन से सा हो गया, उसके बाद सा बनाने के लिए इसी में इसी में अलिफ जोड़ दिए, तो सीन में अलिफ जोड़कर सा हो गया। थ, थ का पूरा का पूरा लिख दीजिए, जिस तरह यहाँ पर था है उसी तरह यहाँ पर भी लिख दीजिए, था हो गया। उसके बाद से छोटी ये है, इसको पूरा का पूरा इसमें लाकर जोड़ दीजिए, तो था में यह जुड़कर थी हो गया, तो सा प्लस थी, साथी। ठीक, आगे बढ़िए, हाथी। हाथी में सबसे पहला अक्षर है हा। हा को उर्दू में क्या कहते हैं? तो हा को उर्दू में हे कहते हैं। तो यहाँ पर हे लिख दीजिए, ये छोटी है। प्लस हा बनाने के लिए इसमें अलिफ जोड़ेंगे, जोड़ दिए। प्लस था है, था को उर्दू में अभी बताई, इस तरह लिखा जाता है, तो लिख दीजिए ये था हो गया। प्लस इसको भी थी, यहाँ पर थी बनाना है ना, तो इसको भी ये जोड़ दीजिए इसमें भी। तो सबसे पहले हे में अलिफ जुड़कर क्या बनाइए, हा बनाइए। और मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, हे जब किसी दूसरे अक्षर में जुड़ता है तो अपना शकल चेंज करके ऐसे रूप ले लेता है, नहीं तो ऐसे रूप ले लेता है। तो यहाँ पर ये ऐसे रूप ले लेगा, ऐसे, ठीक है। तो देखिए ये जो है, है ऐसे रूप में आ जाएगा, ठीक। जिस तरह छः बनाते हैं उसी तरह यहाँ पर छोटा सा सिक्स बना देना है, ठीक है। तो ये हो गया अपना हे, क्या कर दिया, शकल चेंज करके ऐसे रूप ले लिया, हे से ह हो गया, हो गया। बट इसको हम अलिफ, इसमें अलिफ जोड़ देंगे तो हे में अलिफ जोड़ कर क्या हो गया, हाँ। उसके बाद से थ है, थ पूरा का पूरा लिख दीजिए और इसी में छोटी ये जो है ये पूरा का पूरा जोड़ दीजिए। तो हे में अलिफ जोड़कर हा, थे में ये जोड़कर थी, हाँ प्लस थी, हाथी, ठीक है। उसके बाद से है बाई। बाई में सबसे पहला अक्षर क्या है, बा, यानी कि ब को उर्दू में क्या कहते हैं, बे कहते हैं। तो यहाँ पर बे लिख दीजिए, बे से ब हो गया, इसको बा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ठीक है। अब अगला अक्षर देखिए क्या है, ई। देखिए यहाँ पर डायरेक्ट बड़ी वाली ई है, कौन सा वाली ई है, डायरेक्ट बड़ी वाली ई। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना होगा, यहाँ पर तो थी था, ठी था, की था, तो आप लोग काफ में ये जोड़कर ई की मात्रा में कन्वर्ट कर दे रहे थे, की बना दे रहे थे, थी बना रहे थे। लेकिन यहाँ पर डायरेक्ट ई दे दिया है, बड़ी वाली ई। तो आप लोग को क्या करना होगा, किसमें ये जोड़ेंगे ई बनाने के लिए, तो हमज़ा में ये जोड़ते हैं। जब डायरेक्ट ई लिखा रहता है ना, डायरेक्ट बड़ी वाली ई लिखा रहता है, तो हमज़ा में ये जोड़ देते हैं। और हमज़ा कैसे लिखा जाता है, ऐसे, ठीक है। हमज़ा से अ होता है और इसी में ये यानी कि छोटी ये जोड़ देते हैं। अब देखिए कैसे, सबसे पहले बे में अलिफ जोड़कर बा बनाइए, ये हो गया बे का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लिए, बे से बा और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, बे में अलिफ जोड़कर बा हो गया। और उसके बाद से अब ये जो हमज़ा है ये अपना शकल चेंज करता है, इसको हमज़ा को और ये को जोड़कर आप लोग ई बनाएंगे। लेकिन जब हमज़ा किसी दूसरे अक्षर में जुड़ता है ना, तो वो अपना शकल चेंज कर लेता है। कैसे शकल चेंज करता है, देखिए जिस तरह बे का ये फिफ्टी परसेंट पार्ट बनना है उसी तरह इस तरह रहता है, और ऊपर जो है ना ये हमज़ा की तरह बना दिया, जिस तरह ये हमज़ा है उसी तरह यहाँ पर छोटा सा हमज़ा बना दिया जाता है ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह शकल चेंज कर लेता है। तो ये जो हमज़ा है अब इस तरह यहाँ पर आकर ऐसे बन जाएगा। तो हमज़ा से ये हो गया, हमज़ा लिखा गया। और उसके बाद से इसी में आप छोटी ये जोड़ देंगे, छोटी ये, तो हमज़ा में ये जोड़कर बड़ी वाली ई हो जाता है। तो बा प्लस हमज़ा में ये जोड़कर ई, बाई। देखिए यहाँ पर डायरेक्ट लिखा गया है ना बड़ी वाली, इसीलिए आप लोग यहाँ पर हमज़ा में ये जोड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर थी ता, की था, ली था, तो लाम में ये जोड़कर काफ में ये जोड़कर ई की मात्रा में कन्वर्ट कर दे रहे थे, ली की बना दे रहे थे। यहाँ पर डायरेक्ट ई दे दिया है, बड़ी वाली ई, तो उसको हम लोग इसको ई में लिखने के लिए सबसे पहले हमज़ा लिखते हैं और फिर उसमें ये जोड़ते हैं, तब ई बनता है। तो बा प्लस ई बाई। उसी तरह नाई है, नाई में सबसे पहला अक्षर क्या है? ना। तो ना को उर्दू में नून कहते हैं, नून से ना हो गया, इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। अब देखिए इसमें भी लास्ट में क्या है, बड़ी वाली ई डायरेक्ट दे दिया गया है, तो इसको भी आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हमज़ा लिखेंगे, उसके बाद से हमज़ा में ये जोड़ देंगे, ठीक है। अब देखिए नून में अलिफ जोड़कर ना बनाइए, नून का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, नून से ना हो गया, इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, ना हो गया। अब जिस तरह मैं यहाँ पर बताई हमज़ा में ये जोड़कर जिस तरह यहाँ पर ई बनी थी उसी तरह यहाँ पर भी हमज़ा जो है ना अपना शकल चेंज करेगी, इसी तरह कर लेगी और इसी में लास्ट में छोटी ये जो है आकर जुड़ जाएगी। जिस तरह यहाँ पर ई बनी थी उसी तरह यहाँ पर भी ई बनेगी। नून नून में अलिफ जुड़कर ना हो गया और ये हो गया आप लोगों का बड़ी वाली ई, ठीक, ना प्लस ई नाई। जिस भी शब्द के लास्ट में बड़ी वाली ई इस तरह रहेगा, डायरेक्ट दिया रहेगा, उस शब्द के लास्ट में आप लोगों को इस तरह लगाना पड़ेगा, हमज़ा में ये जोड़कर ई लगाना पड़ेगा, ठीक। उसी तरह देखिए दाई है, तो सबसे पहले दाल से दा लिख दीजिए और इसको दा में कन्वर्ट कर दीजिए। और ई बनाने के लिए जिस तरह यहाँ पर हमज़ा में ये जोड़ रहे थे उसी तरह यहाँ पर भी हमज़ा में ये जोड़ेंगे। जहाँ पर भी ये बड़ी वाली ई रहेगा वहाँ पर हमज़ा में ये जोड़ देना है, ये मत भूलिएगा, ठीक है। तो देखिए दाल में अलिफ जोड़कर दा बना दीजिए, दोनों को चिपका दिए, दाल में अलिफ जोड़कर दा हो गया। और जिस तरह यहाँ पर हमज़ा हमज़ा में ये जोड़कर ई हो रहा था उसी तरह यहाँ पर भी हमज़ा में ये जोड़कर ई बनाएंगे। तो ये देखिए दा प्लस ई दाई, ठीक। आगे बढ़िए पाई, पाई में भी सबसे पहला अक्षर क्या है, पा। तो पा को उर्दू को उर्दू में क्या कहते हैं, पे कहते हैं। तो यहाँ पर पे लिख दीजिए, पे से पा हो गया, बट इसको बा पा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। अब ई है बड़ी वाली ई, तो इसमें भी हमज़ा जोड़ेंगे और हमज़ा में ये जोड़कर ई बनाएंगे। अब देखिए पे में अलिफ जोड़कर पा बनाइए, पे का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, तो देखिए पे से पा हो गया ये और इसी में अलिफ जोड़ दीजिए, पे में अलिफ जोड़कर पा हो गया और हमज़ा में ये जोड़कर ई बना दीजिए। जिस तरह ये सभी बना है उसी तरह यहाँ पर भी देखिए हमज़ा में ये जोड़कर ई हो गया, तो पा प्लस ई पाई, ठीक है। उसके बाद से लाई, लाई में सबसे पहला अक्षर क्या है, ला। ला को उर्दू में क्या कहते हैं, लाम कहते हैं, तो लाम से ला हो गया, ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। उसके बाद ई है, जिस तरह यहाँ पर बड़ी वाली ई को आप इस तरह ई हमज़ा में ये जोड़ रहे थे उसी तरह यहाँ पर भी आप लोग को करना है ला ई, मतलब जिस वाले अक्षर में डायरेक्ट ई की मात्रा आ जाए, लाई पाई दाई, उसमें आप लोग हमज़ा में ये जोड़ ही देना है, उसमें कोई ई नहीं है।
कोई दो राय नहीं है, डायरेक्ट हमज़ा में ये जोड़ दो, ठीक। तो यहाँ पर लाई है तो लाम में अलिफ जोड़कर ला हो गया और हमज़ा में क्या कर दीजिए आप, छोटी ये जोड़ दीजिए। तो देखिए लाम का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, लाम हो गया और इसी में अलिफ जोड़ दिए, ला हो गया। और जिस तरह यहाँ पर हमज़ा में ये जोड़कर ई बना रहे थे, इन द सेम वे आप लोग इसी तरह इन दोनों को जोड़कर आप लोग ई बनाएंगे। तो ला प्लस ई लाई, देखिए कितना आसान। अब देखिए भाई, इसमें भी लास्ट में क्या है, बड़ी वाली ई डायरेक्ट दे दिया गया है। भाई कैसे लिखा जाएगा, तो सबसे पहले सोचिए कि भ को उर्दू में कैसे लिखते हैं, क्या कहते हैं। जिस तरह बी से ब और बी में एच जोड़कर यानी कि बी एच से भ, इन द सेम वे उर्दू में बे से ब और बे में एच यानी कि हे जोड़कर बे एच से भ होता है और लिखा ऐसे जाता है। ये हो गया आप लोगों का भ, प्लस इसको भा बनाना है ना तो अलिफ जोड़ेंगे, ये हो गया आप लोगों का भा। अब यहाँ पर डायरेक्ट ई है तो डायरेक्ट ई को हम लोग कैसे लिखते हैं, हमज़ा में ये जोड़ देते हैं। देखिए हमज़ा प्लस छोटी ये, ठीक है। सबसे पहले बे में अलिफ जोड़कर, सॉरी भ में अलिफ जोड़कर भा बनाइए। तो देखिए भ जिस तरह लिखा गया है उसी तरह लिख दीजिए। अब इसी में क्या कर दीजिए, अलिफ जोड़ दीजिए, तो भा में अलिफ जोड़कर भा हो गया। अब हमज़ा में ये जोड़कर ई बनाना है, जिस तरह यहाँ पर बना है तो उसी तरह जिस तरह वहाँ पर जुड़ा है उसी तरह यहाँ पर भी जोड़ जोड़ दीजिए। तो हमज़ा में ये जोड़कर ई हो गई, तो भा प्लस ई भाई। देखिए इस तरह भाई लिखा जाता है, मत भूलिएगा, ठीक। आगे बढ़िए नारी। नारी में सबसे पहला अक्षर क्या है, ना। ना को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर नून लिख दीजिए। इसको ना बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। फिर री है तो र को उर्दू में रे कहते हैं, री बनाने के लिए इसको ई की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। तो सबसे पहले आप लोग नून में अलिफ जोड़कर ना बनाइए, फिर रे में ये जोड़कर री बनाइएगा, तब नारी हो जाएगा। तो देखिए नून का फिफ्टी परसेंट उठाइए पार्ट, फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लिए, नून से ना हो गया, इसी में अलिफ जोड़ दिए, ना हो गया। अब रे है, रे जिस तरह लिखा है उसी तरह लिख दीजिए और छोटी ये को ले जाकर रे के पास चिपका दीजिए, तो रे में ये जोड़कर री हो गया, ना प्लस री नारी, ठीक। आगे बढ़िए नली। अब देखिए इस ये ऐसे शब्द है जिसके शुरुआत में यानी कि पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा नहीं है। ये ऐसे शब्द थे जिसमें जिसके पहले वाले अक्षर के में आ की मात्रा थी, लेकिन ये ऐसे शब्द हैं जिसके पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा नहीं है। नली, तो इसको कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले आप सोचिए नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, तो नौ को उर्दू में नून कहते हैं, तो यहाँ पर नून लिख दीजिए। नून से ना हो गया, यहाँ पर ना है तो इसको ना बनाने की ज़रूरत नहीं है, ना रहता तब ना नून में अलिफ जोड़ते, यहाँ पर सिर्फ नौ दिया गया है तो नून से नौ लिख दीजिए बस। अब उसके बाद से ली है, तो ला को उर्दू में क्या कहते हैं, डायरेक्ट सोचिए, तो ला को उर्दू में लाम कहते हैं, लाम से ला हो गया। अब इसको ई की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए क्या जोड़ते हैं, तो छोटी ये जोड़ते हैं, तो यहाँ पर छोटी ये लिख दीजिए, ठीक है। अब देखिए नून का आप लोग जानते हैं फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, तो नून का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लीजिए, इतना ही। देखिए उठा ली, नून से ना हो गया। और उसके बाद से इन दोनों को जोड़कर ली बनाना है। तो सबसे पहले लाम का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, इतना, ठीक है, लाम से ला। तो देखिए नून से तो ना ये हुआ ही है, अब इसी में लाम का ये फिफ्टी परसेंट पार्ट जो है ले जाकर ऐसे जोड़ देंगे। देखिए नून से ना और ये हो गया आप लोग का लाम से ला। अब इसको ली बनाने के लिए इसी में आप लोग ये छोटी ये जो है ले जाकर ऐसे जोड़ देंगे। तो नून से ना और लाम में ये जोड़कर ली, ना ली, नली, ठीक। इसी तरह इन सभी वर्ड को, इन सभी शब्द को भी आप लोग लिखेंगे। देखिए पली, प है सबसे पहला अक्षर, प को उर्दू में पे कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट पे लिख दीजिए। पे से प हो गया। अब ली है तो ल को उर्दू में क्या कहते हैं, लाम कहते हैं। अब इसको ली बनाने के लिए ई की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए छोटी ये जोड़ दिए। अब सबसे पहले प का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाकर यहाँ पर रख दिए। पे से क्या हो गया, प हो गया। अब उसके बाद से ल है तो ल का भी फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाएंगे और ऐसे लाकर जोड़ देंगे। देखिए फिफ्टी परसेंट पार्ट लाकर जोड़ दिए, तो पे से प और लाम से ल। अब इसको ली बनाने के लिए छोटी ये जो है जिस तरह यहाँ पर ले जाकर जोड़े थे लाम में, उसी तरह यहाँ पर भी ले जाकर जोड़ देंगे। तो लाम में ये जोड़कर ली, प ली, पली, ठीक है। आगे बढ़िए सड़ी, बस कोई दिक्कत नहीं है, बस इन दोनों को न और ली, इन इन दोनों को जोड़ देना है और लास्ट में ये ले जाकर जोड़ देना है। इन दोनों को जोड़ना है फिर लास्ट, मतलब इसमें तीनों जुड़ा रहेगा, एक साथ तीनों जुड़ा रहेगा। आगे बढ़िए सड़ी, स है पहला अक्षर, तो स को उर्दू में सीन कहते हैं, यहाँ पर सीन लिख दीजिए। प्लस ड़ा है, ड़ा को उर्दू में मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ रे कहते हैं, तो यहाँ पर रे लिख दीजिए। प्लस री बनाना है यानी कि ई की मात्रा में कन्वर्ट करना है तो छोटी ये जोड़ दीजिए। अब देखिए सी का, सीन का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, सीन का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लिए, सीन से स हो गया यानी कि आधा पार्ट उठा लिए, सीन से स हो गया। अब इसी में ये जो रे है ये ले जाकर जोड़ दीजिए। देखिए रे जो है ना पूरा का पूरा ऐसे आकर जुड़ गया, सीन से स और रे से ड़ा, थोड़ा लंबा हो गया, छोटा कर दे रहे हैं, ठीक है। एक मिनट थोड़ा अच्छा से लिख दे। देखिए सीन का ये सीन से स हो गया और इसी में ये जोड़े है ले जाकर ऐसे जोड़ दिए, ठीक है। ये हाँ बी की तरह बनाया जाता है, सीन से स और रे से ड़ा, बट हमको ड़ी बनाना है यानी कि ये ये छोटी ये भी है इसको भी ले जाकर जोड़ना है, तो ये छोटी ये को ले जाकर ड़े के पास चिपका देना है, यहाँ पर बस चिपका देना है। तो सीन से स और ड़े में ये जोड़कर ड़ी, तो स ड़ी सड़ी, ठीक। आगे बढ़िए चली, चली में सबसे पहला अक्षर क्या है, च, च को उर्दू में चे कहते हैं, फटाफट लिखिए, चे से च हो गया। और ली है, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, प्लस ली बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। अब देखिए आप लोग जानते हैं चे का ये फिफ्टी परसेंट यानी कि आधा भाग उठाया जाता है, तो इतना पार्ट उठा लीजिए, तीन ठो नुक्ता दे दीजिए, चे से च हो गया। और लाम का इतना ही डंटा वाला फिफ्टी परसेंट पार्ट यानी कि आधा भाग उठाया जाता है, उठा लिए।
लाम से ला हो गया और उसके बाद से छोटी ये इसी लाम में ले जाकर जोड़ दीजिए, तो चे से च, लाम में ये जोड़कर ली, चली। कितना आसान है। बसी, बसी में सबसे पहला अक्षर है ब, ब को उर्दू में बे कहते हैं, प्लस सी है, सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, प्लस इसको सी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे, ठीक है। और उसके बाद से ब यानी ये जो बे है इसका फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, ये हो गया आप लोगों का बे से ब, और सीन का ये फिफ्टी परसेंट यानी कि आधा भाग उठाना है, तो सीन का इतना ही पार्ट उठा लीजिए। देखिए ये बे से तो ब हो गया और सीन का ये तीन ठो नुक्ता वाला यानी कि फिफ्टी परसेंट पार्ट आधा भाग उठा लिए। देखिए तीन ठो नुक्ता है ना, तो ये सीन से स हो गया और इसी सीन में ये छोटी ये जो है वो पूरा का पूरा आकर जुड़ जाएगी। तो बे से ब और सीन में ये जुड़कर सी, बसी। आगे बढ़िए नदी, नून से ना होता है तो यहाँ पर नून से ना लिख दीजिए, प्लस दी है, द को उर्दू में क्या कहते हैं, दाल कहते हैं, तो दाल लिख दीजिए। अब इसको दी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ देंगे। नून का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है तो फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लिए, नून से ना हो गया। अब इसी में दाल जोड़ दीजिए ऐसे, देख रहे हैं जिस तरह ये दाल है उस तरह ले जाकर नून में जोड़ देना है। तो नून से ना, दाल से दा। अब इसको दी बनाने के लिए छोटी ये ले जाकर दाल के पास चिपका देंगे, तो नून से ना, दाल में ये जोड़ कर दी, नदी। आगे बढ़िए रही, र को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस ही है, हाँ को उर्दू में हे कहते हैं, प्लस इसको ही बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। रे जिस तरह लिखा है उसी तरह ले जाकर आप लोगों को रख देना है। रे से रा हो गया और आप लोग जानते हैं हे जो है अपना शकल चेंज करके ऐसे रूप ले लेती है, तो इसको भी आप लोगों को क्या करना है, हे अपना शकल चेंज करेगी और ऐसे रूप ले लेगी। ये हो गया आप लोगों का हे से ह। अब इसी में ये छोटी वाली ये है वो जुड़ जाएगी, तो हे में ये जुड़ कर ही, रही। ठीक, आगे बढ़िए गली, गली में सबसे पहला अक्षर क्या है, ग। ग को उर्दू में गाफ कहते हैं, गाफ ऐसे लिखा जाता है, गाफ से ग हो गया। अब ली है, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, लाम से ला हो गया, बट ली बनाने के लिए छोटी ये जोड़ दिए। ग का आप लोग जानते हैं फिफ्टी परसेंट यानी कि आधा भाग उठाया जाता है इतना ही, ठीक है, तो उतना पार्ट उठा लीजिए। अब ये जो सीधा डंटी वाला पार्ट है यहाँ पर ऐसे गोल हो जाएगा, कर्व हो जाएगा, ठीक है। तो गाफ से ग हो गया। अब इसी में लाम का ये फिफ्टी परसेंट यानी कि आधा भाग यहाँ पर ले जाकर जोड़ देना है। तो देखिए लाम से ये क्या हो गया, ला। उसी के बाद इसमें ये जोड़ देना है यानी कि छोटी ये ले जाकर पूरा का पूरा जोड़ देंगे, तो लाम में ये जोड़ कर ली, गाफ से ग और लाम में ये जोड़ कर ली, गली। आगे बढ़िए गा, गाई, हाँ यहाँ पर गाई है, ठीक है, गई भी हो सकता है, आप गई भी लिख सकते हैं, गाई भी लिख सकते हैं, बहुत आसान है। यहाँ पर गाई लिखा गया है, तो देखिए गाई है तो सबसे पहले सोचिए ग को उर्दू में गाफ कहते हैं। अब इसको गा, गा है, देखिए ध्यान से गा है ना, तो गा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। उसके बाद से ई है, अभी मैं आप लोगों को बताई ई बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, ई ई लिखने के लिए हम लास्ट में हमज़ा में ये जोड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमज़ा में क्या जोड़ देना है आप लोग को, छोटी ये जोड़ना है। सबसे पहले गाफ में अलिफ जोड़कर गा बनाइए। ये जो है गाफ का 50% पार्ट उठाया जाता है। देखिए गाफ का ये 50% पार्ट उठा लिए, उसके बाद से ये जो गोल वाला पार्ट, सीधा वाला पार्ट है यहाँ पर गोल हो जाएगा। गाफ से गा हो गया ये। अब इसमें अलिफ जोड़ दीजिए ऐसे, गाफ में अलिफ जोड़कर गा हो गई यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख दी हूँ क्योंकि ये जो लिखा गया है स्पेस नहीं था यहाँ पर, ठीक है। तो गाफ में अलिफ जुड़कर गा हो गया। उसके बाद से हमज़ा में ये जोड़कर जिस तरह आप लोग यहाँ पर ई बनाए थे उसी तरह यहाँ पर ही बना देंगे, तो गाई, ठीक है। आगे बढ़िए, ताली। ताली में सबसे पहला अक्षर क्या है, ता। ता को उर्दू में क्या कहते हैं, ते कहते हैं। यहाँ पर ते लिख दीजिए, प्लस ता बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, ली है, ल को उर्दू में लाम कहते हैं, ली बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे, ठीक। ते का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लिए और ते में अलिफ जोड़कर ता बना दीजिए, ता हो गया। उसके बाद से लाम में ये जोड़ दीजिए, ठीक है। तो लाम का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लिए, आधा पार्ट, और इसी में ये ले जाकर जोड़ दिए, तो लाम में ये जोड़कर ली, ता प्लस ली, ताली। आगे बढ़िए, राखी। राखी में सबसे पहला अक्षर क्या है, रा। रा को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। ख है, ख जिस तरह के से क और के एच से ख, इन the same way Urdu में काफ से क और काफ में एच जोड़कर यानी कि हे जोड़कर ख होता है और लिखा ऐसे जाता है। तो देखिए ये हो गया आप लोग का ख, बट खी बनाना है ना तो इसमें भी छोटी ये जोड़ देंगे। रे में अलिफ जुड़ कर ये देखिए रा हो गया, बस ले जाकर दोनों को चिपका देना है, तो ये हो गया रा। और ख जिस तरह यहाँ पर लिखा है ना इन the same way उसी तरह आप लोग यहाँ पर लिखेंगे, ठीक। ख हो गया और इसी में यहाँ पर ले जाकर छोटी ये जोड़ देंगे, तो ख में ये जोड़कर खी, रा प्लस खी राखी। आगे बढ़िए परी। परी में सबसे पहला अक्षर है प। प को उर्दू में पे कहते हैं, यहाँ पर पे लिख दीजिए। सिर्फ प है तो इसीलिए यहाँ पर अलिफ नहीं जोड़ेंगे, पा रहता तब अलिफ जोड़ते हैं, ठीक है। तो पे से प हो गया। अब री है, र को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस री बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे, ठीक। अब देखिए प का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, उठा लिए ये आधा भाग प का, ठीक। पे से प हो गया। अब ये जो रे है इसी पे में आकर ऐसे जुड़ जाएगी, तो पे से प और रे से रा। अब ये जो है छोटी ये, इसको री बनाना है ना, तो छोटी ये ये रे के पास ले जाकर चिपका देंगे, तो पे से प और रे में ये जुड़कर री, तो परी। आगे बढ़िए सभी। सभी में सबसे पहला अक्षर क्या है, सौ। सौ को उर्दू में सीन कहते हैं, प्लस भ, जिस तरह बी से ब, बी एच से भ, इन the same way Urdu में बे से ब और बे एच से भ, यानी कि बे में है मिलाकर भ, ऐसे लिखा जाता है। भ हो गया, बट भी बनाना है तो इसमें भी छोटी ये जोड़ेंगे। अब देखिए सीन का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, सीन का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा दिए, ठीक। और इसी सीन में आप लोगों को ये जो भ है ले जाकर जोड़ देना है। देखिए जिस तरह है ना उसी तरह ले जाकर यहाँ पर ऐसे आप लोग जोड़ दिए, सीन से सौ, और इसी में आप लोग क्या जोड़ दिए, ये भ जोड़ दिए। अब भी बनाना है ना तो इसमें आप लोग छोटी ये भी जोड़ देंगे, जिस तरह है उसी तरह ले जाकर जोड़ दिए। तो सीन से स और भ में ये जोड़कर भी, स भी, सभी। आगे बढ़िए तभी, जिस तरह सभी बनाए उसी तरह तभी भी बनाएंगे, बस स के जगह त आ जाएगा। ठीक, त को उर्दू में ते कहते हैं, तो यहाँ पर ते लिखिए, प्लस भी है, भ ऐसे लिखा जाता है और इसमें छोटी ये जोड़ दीजिए। ठीक है, अब देखिए जिस तरह यहाँ पर सीन का 50% यानी कि आधा भाग उठाकर सभी बनाए थे, उसी तरह यहाँ पर ते का 50% यानी कि आधा भाग उठाइए। तो देखिए ते से त हो गया और इसी में भ जो है जिस तरह यहाँ पर ले जाकर जोड़े थे सीन में, उसी तरह यहाँ पर भी ऐसे जोड़ देंगे। ते से त और भ हो गया। अब ये भ में ये ये भी जोड़ना है ना, तभी ना ई होगा, तो ये छोटी ये ले जाकर जोड़ दिए, त और भ में ये जोड़कर भी, तभी। ठीक, आगे बढ़िए भरी। भरी में सबसे पहला अक्षर क्या है? भ। भ ऐसे लिखा जाता है उर्दू में, तो भ ये ऐसे लिख दिए, प्लस र, र को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस इसको री बनाने के लिए छोटी ये जोड़ दिए। अब देखिए भ जिस तरह लिखा है ना उसी तरह लिख दीजिए। ये हो गया आप लोगों का भ, और इसी में रे जोड़ दीजिए, भ में र जोड़ दीजिए, ये जिस तरह है उसी तरह लाकर जोड़ दिए। तो भ और र जुड़कर भर हो गए ना, हम लोग को भरी लिखना है, तो भरी लिखने के लिए ये रे में ये तो जोड़ना पड़ेगा, तो ये जो छोटी ये है लाकर रे में चिपका दीजिए। तो ये हो गया भ प्लस रे में ये जुड़कर री, भरी। आगे बढ़िए पानी। पानी कैसे लिखा जाता है? सबसे पहला अक्षर क्या है? पा। पा को उर्दू में क्या कहते हैं? पे कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट पे लिख दीजिए। अब इसको पा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे, प्लस नी है, नौ को उर्दू में नून कहते हैं, और नी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। ठीक, पे में अलिफ जोड़कर सबसे पहले पा बनाइए। पे का इतना ही पार्ट पार्ट उठाया जाता है, तो पे का इतना पार्ट यानी कि आधा भाग फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लिए और इसी में अलिफ जोड़ दिए, तो पे में अलिफ जोड़कर क्या हो गया? पा। और उसके बाद से नून का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, उठा लिए और इसी में छोटी ये जोड़ दीजिए। तो पे में अलिफ जोड़कर आप लोग पा बना दिए और नून में ये जोड़कर नी बना दिए, तो पा प्लस नी, पानी। ठीक है, आगे बढ़िए मीरा है। ये ऐसा शब्द है जिसके पहले वाले अक्षर में ए की मात्रा है, दूसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा है। तो मीरा, सबसे पहले माँ, सोचिए कि माँ को उर्दू में क्या कहते हैं, मीम कहते हैं, तो यहाँ पर फटाफट मीम लिख दीजिए। अब मी है तो इस, इसको ई की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए मीम में आप छोटी ये जोड़ेंगे। ठीक है, प्लस रा है, रा को उर्दू में रे कहते हैं, रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ देंगे। ठीक है, सबसे पहले ये जो मीम है, मीम का ये बिंदु वाला फिफ्टी परसेंट पार्ट लिखा जाता है, तो ये देखिए मीम से तो माँ हो गया। अब उसके बाद से ये जो ये है, अब ये अपना शकल चेंज करेगी। देखिए इन सभी जितने भी शब्द थे इसमें लास्ट वाले अक्षर में आ की मात्रा थी ना, तो छोट छोटी ये जो है वो अपना शकल नहीं चेंज कर रही थी, लास्ट में ई की मात्रा थी इसीलिए छोटी वाली ये अपना शकल नहीं चेंज कर रही थी और सभी शब्द, सभी लफ्ज़ के लास्ट में ये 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 आप लोगों को देखने को मिलेगा, पूरा का पूरा छोटी ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। लेकिन अब ये ऐसे शब्द हैं जिसके लास्ट में ई की मात्रा नहीं है, ठीक है। तो अब जो है ये जो ये छोटी ये अब जुड़ेगी दूसरे अक्षर में तो अब ये अपना शकल चेंज करेगी, ठीक है। अब देखिए मीम में अब ये जोड़ेंगे तो ये जो है ना अपना शकल चेंज करेगी और किस तरह बनेगी अब मैं आप लोगों को बताती हूँ। जिस तरह यहाँ पर बे बना था, बे का इतना पार्ट फिफ्टी परसेंट पार्ट उठ रहा था, उसी तरह इतना लिखा जाता है और इस तरह नीचे दो ठो बिंदु दे दिया जाता है, ठीक। तो ये जो है ये छोटी ये अपना शकल चेंज करके ऐसे रूप ले लेती है। तो मीम से तो माँ हो गया, अब इसमें ये यानी कि छोटी ये जोड़ेंगे तभी तो मी होगा ना। तो अब छोटी ये जो है अब ये पूरा का पूरा इस तरह नहीं जुड़ेगी, अब ये अपना शकल चेंज कर कर ऐसा रूप ले लेगी जिस तरह यहाँ पर लिखा है। तो देखिए ये मीम से माँ हो गया और इसी में ये ये जो है ले जाकर ऐसे चिपका देंगे। तो देखिए मीम से माँ और इसी में ये छोटी ये अपना शकल चेंज करके यहाँ पर जुड़ गई। मीम में ये जुड़कर क्या हो गया, मी, ठीक है। तो ये हो गया मीम में ये जोड़कर मी। बस ये जो जिस तरह है अपना ये अपना शकल चेंज करके इस वाले रूप में आ गई। तो मीम में ये जुड़कर क्या हो गया, मी। अब ये जो रे है अब इसी ये में ले जाकर ऐसे चिपका देना है। तो देखिए मीम में ये जुड़कर मी हो गया और इसी ये में ये रे जुड़ गया, तो ये क्या हो गया, मी और रा, मीर हो गया। बट हम लोगों को मीरा लिखना है ना, तो मीरा लिखने के लिए अलिफ जोड़ना पड़ेगा। तो रे में अलिफ ले जाकर सिर्फ चिपका दीजिए। तो मीम में अलिफ जुड़कर मी और रे में अलिफ जुड़कर रा, मी रा। देखिए कितना आसानी से लिखा गया। उसी तरह हीरा लिखाएगा। देखिए हीरा में सबसे पहला अक्षर क्या है, ह। ह को उर्दू में हे कहते हैं, प्लस ही है ना, ही में लिखने के लिए यानी कि ई की मात्रा में कन्वर्ट करने के लिए इसमें भी छोटी ये जोड़ेंगे और रा है, रे में अलिफ जोड़ देना है आप लोगों को, तो रा हो जाएगा। अब देखिए आप लोग जानते हैं हे जो होता है दूसरे अक्षर में जुड़ता है तो अपना शकल चेंज कर लेता है। तो देखिए हे जो है अपना शकल चेंज करेगी और ऐसे शकल बना लेगी। तो ये हो गया आप लोग का हे से ह। और अभी मैं आप लोग को क्या बताई, छोटी ये जो है इस वाले रूप में आ जाती है, दूसरे अक्षर में जुड़ती है। तो ये जो छोटी ये है यहाँ पर भी इस तरह बन जाएगी। तो ये देखिए हे से ह और इसी में ये जो छोटी ये है आकर ऐसे जुड़ गई। तो हे में ये जुड़कर ही, अब इसी में रे जोड़ दीजिए, ये वाला रे जो है जोड़ दिए, तो हे में ये जुड़कर ही और रे से रा हीर हो गया। हम लोगों को हीरा लिखना है तो लास्ट में अलिफ ले जाकर चिपका दीजिए, तो ही और रा हीरा, ठीक। आगे बढ़िए ज़ीरा। ज़ीरा में सबसे पहला अक्षर क्या है, ज़। ज़ को उर्दू में ज़े कहते हैं, प्लस जी बनाना है तो छोटी ये जोड़ेंगे। रा है, रा को उर्दू में रे कहते हैं, प्लस रा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। जिस तरह जे यहाँ पर हे में ये जोड़कर ही बना रहे थे, फिर रे में अलिफ जोड़कर रा, हीरा लिख रहे थे, उसी तरह यहाँ पर ज़ीरा लिखेंगे। सबसे पहले ये जो जे है उसी तरह जिस तरह लिखा है उसी तरह लिख दीजिए। जे से ज़ हो गया पूरा का पूरा। अब मैं आप लोगों को अभी क्या बताई, ये जो है अपना शकल इस तरह चेंज कर लेती है, तो ये जो ये छोटी ये है अपना शकल चेंज कर फिर से वही वाले रूप में आ जाएगी। देखिए ये छोटी वाली ये जो है इस तरह बन गई, ये हो गया जे में ये जोड़कर जी। अब इसी ये में जो है ना ये रे आकर ऐसे जुड़ जाएगा, ठीक है। तो जे में ये जुड़ कर जी हो गई और रे से रा ज़ीर हो गया। अब हम लोग को बनाना क्या है, जी रा, यानी कि अलिफ जोड़ना है लास्ट में। रे में अलिफ जोड़ दिए तो जे में ये जुड़कर जी और रे में अलिफ जुड़कर रा, ज़ीरा। इसी तरह आप लोगों को लिखना है। आगे बढ़िए, मीठा, मीम से म होता है, लिख दीजिए। मी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। ठा कैसे लिखा जाता है, जिस तरह टी से टा, टी एच से टा, इन द सेम वे टे से टा और टे में एच जोड़कर ठा हो गया, ऐसे लिखा जाता है ठा। ठा बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। मीम का बिंदु वाला ये फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, तो ये देखिए मीम से माँ हो गया और ये जो छोटी ये है अपना शकल चेंज कर कर ऐसे रूप ले ली, तो मीम में ये जुड़कर मी हो गया। उसके बाद से ये ठा है, ठ है, तो ठ जिस तरह लिखा है ना उसी तरह ऐसे आकर यहाँ पर चिपक जाएगा, ये में जुड़ जाएगा। जिस तरह यहाँ पर है उसी तरह यहाँ पर भी आकर ऐसे जुड़ गया है। तो मी में ये जुड़कर मी हो गया और ठे से ठा मीठ हो गया। अब हम लोग को अलिफ जोड़ना है तब ना मीठा होगा, तो ये जो अलिफ है इसी ठे में ले जाकर जोड़ देंगे, तो ठा में ले जाकर जोड़ देंगे, तो मी और ठा मीठा। आगे बढ़िए, पीला। पीला में सबसे पहला अक्षर है पी। प को उर्दू में क्या कहते हैं, पे कहते हैं। पी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। ला है, ला, ला को उर्दू में लाम कहते हैं, ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। पी का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, उठा लिए, और इसी में ये जो ये है जोड़ दीजिए, ये देखिए जोड़ दी। अभी ना बताइए कि ये पूरा ये नहीं जुड़ता है, ये शकल चेंज करके ऐसे बना लेती। तो पे में ये जोड़कर पी हो गया। अब लाम का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, ये उठा लिए फिफ्टी परसेंट पार्ट। पे में ये जोड़कर पी और लाम है और इसी लाम में अलिफ जोड़ दीजिए, ये हो गया लाम में अलिफ जोड़कर ला, तो पी प्लस ला पीला। आगे बढ़िए नीला, जिस तरह पीला लिखे थे उसी तरह नीला लिखेंगे, बस प की जगह न आ जाएगा। न को उर्दू में क्या कहते हैं, नून, तो नून लिख दिए, प्लस नी बनाने के लिए छोटी ये, प्लस ला है, ला को उर्दू में लाम और ला बनाने के लिए अलिफ जोड़ दिए। ठीक, एक मिनट थोड़ा इसको और ऊपर लिख दूँ, यहाँ पर लिख दे रही हूँ, ठीक है। पीला, देखिए पे से प, ये जोड़कर पी और लाम में अलिफ जोड़कर ला, यहाँ पर स्पेस नहीं था इसीलिए मैं यहाँ पर लिख दी, ठीक। अब देखिए नीला बनाना है, नून का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाना है, उठा लिए फिफ्टी परसेंट पार्ट। अब ये जोड़ देना है, तो ये देखिए ये जोड़ दिए, ठीक है। अब समझ लीजिए ये जो है ना अब इसी तरह लिखा जाएगा, ये जो छोटी ये है अब इसी तरह हमेशा लिखा जाएगा।
ठीक है, तो नून में ये जुड़कर नी हो गया। अब लाम का 50% पार्ट उठाइए, लाम का 50% पार्ट उठा लिए और अलिफ जोड़ दिए। नून में ये जुड़कर नी और लाम में अलिफ जुड़कर ला, नीला। आगे बढ़िए शीशा। शीशा में सबसे पहला अक्षर क्या है? शा, और वो भी नहीं तो कौन सा शा? तलाबे शा। तो इसको, इस शा को उर्दू में बड़ी शीन कहते हैं, जिसके ऊपर तीन ठो नुक्ता होता है। सीन से शा हो गया, बट शी बनाने के लिए छोटी ये प्लस शाह है, फिर शीन से शाह प्लस शाह बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। देखिए शीन में पहले ये जोड़कर शी बनाइए, शीन का 50% यानी कि आधा ये तीन ठो कोनी वाला पार्ट उठाया जाता है। तो देखिए ये हो गया शीन से शाह, और यह जो है इसी में आकर ऐसे चिपकेगा। ठीक है, ये से यह, शीन में ये जुड़कर शी, और उसके बाद से फिर इसमें शीन जोड़ना है। ये जो शीन का तीन ठो नोकी वाला पार्ट है यानी कि 50% पार्ट फिर से यहाँ पर रखना है, देख रहे हैं। तो ये हो गया आप लोगों का सीन से श। सीन में ये जुड़कर शी और फिर शीन से श, ये हो गया शीश। लेकिन आप लोगों को क्या बनाना है? शीशा लिखना है। तो ये अलिफ लास्ट में इसी शीन में ले जाकर जोड़ देंगे। तो शीन में ये जुड़कर शी और शीन में अलिफ जुड़कर शा, शीशा। ठीक, आगे बढ़िए सीमा। सी ए, सबसे पहला अक्षर क्या है? स, वो भी नहीं तो ये नॉर्मल वाला स है, डंटी वाला स, तो इसको कहते हैं ये छो, छोटी सीन, जिसके ऊपर तीन ठो नुक्ता नहीं होता है। ठीक है, तो ये हो गया सीन से सौ प्लस इसको सी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे, मीम से माँ हो गया, माँ बनाने के लिए अलिफ जोड़ेंगे। सीन का इतना ही पार्ट यानी कि तीन ठो कोनी वाला आधा भाग उठाया जाता है। तो ये देखिए सीन से सौ हो गया और इसी में य जोड़ दीजिए। ठीक है, तो सीन में ये जोड़कर सी हो गया, और ये जो मीम है बिंदु वाला पार्ट, इसको ये जो बिंदु वाला पार्ट है यहाँ पर ऐसे लाकर जोड़ देना है। ठीक है, तो सीन में ये जुड़कर सी हो गया और इसी में मीम जुड़ गया और मीम में अलिफ जोड़ दीजिए, तो मीम में अलिफ जुड़कर माँ हो गया। सीन में ये जो ये है जुड़कर सी और मीम में अलिफ जुड़कर माँ, सी माँ, सीमा। आगे बढ़िए नीच। नीच में सबसे पहला अक्षर क्या है? नी। ना को उर्दू में नून कहते हैं, नून लिख दीजिए। प्लस नी बनाने के लिए इसमें छोटी ये जोड़ेंगे, प्लस च है, च को उर्दू में चे कहते हैं। ठीक है, अब देखिए नून का सबसे पहले नून में ये जोड़कर नी बनाइए। नून का 50% पार्ट उठाया जाता है, उठा लिए। ठीक है, नून से ना हो गया। अब ये जो छोटी ये है यहाँ पर ऐसे लाकर जोड़ देंगे, तो नून में ये जोड़कर क्या हो गया? नी। अब इसी में लास्ट में क्या जोड़ देना है? च, यानी कि चे। तो ये जो चे है इसी ये में आकर ऐसे करके ऐसे जुड़ जाएगी। तो ये हो गया आप लोगों का चे से च, नू में ये जुड़कर नी और चे से च, नीच। उसी तरह बीच लिखा जाएगा। यहाँ पर क्या है, बी, बे से ब होता है तो बे लिख दीजिए, इसको बी बनाने के लिए ये जोड़ दीजिए और च है, च को उर्दू में चे कहते हैं। अब देखिए जिस तरह नू में ये जोड़कर नी बना रहे थे उसी तरह बी में ये जोड़कर बी बनाइए। बे, बे का इतना ही पार्ट जोड़ा लिखा जाता है तो ये हो गया आप लोग का बे से ब और इसी में ये जोड़ दिए बी हो गया और इसी के लास्ट में ये जो चे है ले जाकर ऐसे जोड़ दिए तो बीच हो गया। नील, नील में सबसे पहला अक्षर न, नी है यानी कि नौ है तो नौ को उर्दू में क्या कहते हैं, नून कहते हैं। नी बनाने के लिए इसमें छोटी ये जोड़ेंगे प्लस ल है। अब देखिए नून का इतना ही यानी कि फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है, नून से ना हो गया और इसी में ये जोड़ दिए तो नून में ये जोड़कर नी हो गया और लास्ट में लाम जो है वो ले जाकर ऐसे पूरा का पूरा चिपका दिए तो नून में ये जोड़कर नी और लाम से ला नील। आगे बढ़िए जीव, सबसे पहला अक्षर क्या है, जी। ज को उर्दू में क्या कहते हैं, जिम कहते हैं। जिम से ज हो गया बट इसको जी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे और व को उर्दू में वाव कहते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले जिम में ये जोड़कर जी बनाइए। जिम का ये फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाया जाता है तो उठा लिए, ये हो गया आप लोग का जिम से जा और इसी में ये जोड़ दिए तो जिम में ये ये वाला जो ये है शकल चेंज कर कर ऐसे रूप ले लेता है। आप लोग ये हमेशा याद रखिएगा। ठीक है, तो जिम, जिम में ये जोड़कर जी हो गया और इसी ला, ये जो इसी ये में ये जो वाव है ले जाकर ऐसे चिपका देंगे तो जिम में ये जोड़कर जी और वाव से वह जीव। लेकिन जीव को उर्दू में जानवर कहते हैं, ये याद रखिएगा। और जानवर कैसे लिखा जाता है, जानवर ऐसे लिखा जाता है। जिम में अलिफ जोड़कर जा, नून से ना और वाव से वह, राम से र, रे से र, सॉरी रे से र, जानवर। ठीक है, खीर, खीर में सबसे पहला अक्षर क्या है, ख। ख को उर्दू में खे कहते हैं तो यहाँ पर खे लिख दीजिए, प्लस खी बनाने के लिए छोटी ये प्लस र है, र को उर्दू में रे कहते हैं। ठीक, खे में खे का फिर फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लीजिए, ये हो गया खे से ख यानी कि आधा भाग इतना उठा लिए। अब इसी में ये जोड़ दीजिए, जोड़ दिए, खे में ये जोड़कर खी हो गया और इसी में ये जो रे है ले जाकर ऐसे जोड़ दीजिए, खे में ये जोड़कर खी और रे से र खीर। उसी तरह तीर लिखाएगा, ते से त होता है, ती बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे प्लस रे से र, ते का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठा लीजिए, ते से त हो गया और इसी में ये जोड़ दीजिए, ये हो गया ते में ये जोड़कर ती और राम से सॉरी रे से र, तो ती और र तीर। ठीक, आगे बढ़िए चीर, जिस तरह तीर लिखे थे उसी तरह चीर लिखेंगे, बस यहाँ पर चे से च हो जाएगा और ची बनाने के लिए छोटी ये जोड़ देंगे प्लस रे से र। ठीक, चे का फिफ्टी परसेंट यानी कि आधा भाग उठाइए, देखिए ये हो गया चे से च और इसी में ये जोड़ दिए, चे में ये जोड़कर ची और रे जो है ऐसे जोड़ दिए, रे से र, तो चीर हो गया। उसी तरह अब आगे बढ़िए चीनी, अब इसमें पहले वाले अक्षर में भी ई की मात्रा है, दूसरे वाले अक्षर में भी ई की मात्रा है, इसको कैसे लिखेंगे? देखिए चे में सबसे पहले क्या है, च, तो च को उर्दू में क्या कहते हैं, चे कहते हैं। अब इसको ची बनाने के लिए चे में छोटी ये जोड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद से नी है, नौ को उर्दू में नून कहते हैं, और फिर इसको छोटी मतलब मतलब प्लस आगे बढ़िए चीनी, चीनी में दोनों दोनों में आ की मात्रा है। देखिए सबसे पहला अक्षर है ची, तो चौ को उर्दू में क्या कहते हैं, सबसे पहले ये सोचिए, चौ को उर्दू में चे कहते हैं, तो चे से च हो गया, ची बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। नी है, नौ को उर्दू में नून कहते हैं, तो नून लिख दीजिए, इसको नी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। अब देखिए सबसे पहले ची चे में ये जोड़िए तब ची होगा, उसके बाद नून में ये जोड़िए। चे का फिफ्टी परसेंट पार्ट यानी कि आधा भाग इतना उठाया जाता है, तो देखिए चे से च, और ये जो ये है मैं आप लोगों को अभी बताई, चेंज कर लेती है अपना शकल और ऐसे शकल चेंज कर लेती है। तो चे में ये जोड़कर ची हो गया। अब नून का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, ये देखिए नून से नौ, ये हो गया आप लोगों का चे से च, और इसी में ये ये है छोटी ये, ये वाली ये है, ठीक है। तो च, इस च में ये य जुड़कर ची हो गया, और इसी में नून का फिफ्टी परसेंट पार्ट आकर भी जुड़ गया, तो नून से ये नौ हो गया। अब इसी नून में आप लोग क्या करेंगे, ये छोटी वाली ये जो है वो ले जाकर ऐसे जोड़ देंगे, तो नून में ये जोड़कर नी। देखिए यहाँ पर जो छोटी वाली ये है ना लास्ट में है, इसीलिए अपना शकल चेंज नहीं की, लेकिन यहाँ पर बीच में थी छोटी वाली ये, तो ये अपना शकल चेंज करके ऐसे रूप ले ली, लेकिन यहाँ पर छोटी वाली ये शब्द के लास्ट में है, इसीलिए पूरा का पूरा ये जो है यहाँ पर लिखा गया है। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर भी वैसे हुआ है, लास्ट वाले अक्षर में ही छोटी ये थी, इसीलिए पूरा का पूरा ये लिखा गया, इसमें ये का शकल चेंज नहीं हुआ, लेकिन इसमें बीच में ये है छोटी ये, इसीलिए अपना शकल चेंज करिए ऐसा रूप ले ले रही है। देखिए वहीं पर ये जो ये है लास्ट में है, तो ये अपना शकल चेंज नहीं की, पूरा का पूरा उसी तरह छोटी ये लिखा गया है, ठीक है। तो देखिए चे में ये जोड़कर ची और नू में ये जोड़कर नी, चीनी, ठीक। आगे बढ़िए मीनी, जिस तरह चीनी लिखे थे उसी तरह मीनी लिखेंगे, बस च की जगह माँ आ जाएगा। माँ को उर्दू में मीम कहते हैं, तो यहाँ पर मीम लिख दीजिए, प्लस मी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे, नून से ना, और प्लस नी बनाने के लिए छोटी ये, ठीक है। अब देखिए मीम का इतना ही पार्ट, बिंदु वाला पार्ट फिफ्टी परसेंट उठाया जाता है, तो देखिए मीम से माँ हो गया, और ये जो ये है छोटी ये अपना शकल चेंज करके ऐसे रूप ले ली, तो मीम में ये जोड़कर मी और नून का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, ये देखिए नून से ना हो गया, मीम में ये जुड़कर मी, और ये हो गया आप लोग का नून से ना, और ये जो छोटी वाली ये है पूरा का पूरा ऐसे लिखा जाएगा, ये अपना शकल चेंज नहीं करेगी क्योंकि लास्ट में है इसीलिए। तो नून में ये जुड़कर नी, तो मी प्लस नी, मी नी। आगे बढ़िए लीची, लीची में सबसे पहला अक्षर क्या है? ली। लौ को उर्दू में क्या कहते हैं? लाम कहते हैं, प्लस ली बनाने के लिए छोटी ये। चौ है, चौ को उर्दू में चे कहते हैं, प्लस ची बनाने के लिए छोटी ये। सबसे पहले लाम का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, इतना डंटा वाला, देखिए ये हो गया आप लोगों का लाम से ल, ठीक है, ये हो गया आप लोगों का लाम से ल। उसके बाद से इसी में ये जो छोटी वाली ये है लाम में जुड़ जाएगी, तो देखिए ये से छोटी ये से यह, ठीक है, तो लाम में ये जोड़कर ली हो गया। उसके बाद से फिर ये जो चे है चौ, यही ये जो फिफ्टी परसेंट इसका आधा भाग है यहीं पर आकर ऐसे जुड़ जाएगा और तीन ठो नीचे बिंदु दिलाएगा। तो लाम में ये जुड़कर ये तो ली हो गया, और इसी में ये जो चे है आकर जुड़ गया, और उसी इसी चे में लास्ट में ये जो ये है पूरा का पूरा आकर जुड़ जाएगी। तो लाम में ये जुड़कर ये ली अलग और चे में ये जुड़कर ये ची अलग, ली प्लस ची लीची। ठीक, आगे बढ़िए टीवी। टीवी लिखना आसान है। टी सबसे पहले टॉक उर्दू में क्या कहते हैं? टे कहते हैं। टे से ट हो गया, टी बनाने के लिए छोटी ये जोड़ेंगे। उसी तरह वी है, वा को उर्दू में वाव कहते हैं, प्लस वी बनाने के लिए छोटी छोटी ये जोड़ेंगे। अब देखिए सबसे पहले टे में ये जोड़कर टी बनाइए, टे का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, ये हो गया टे से ट। उसके बाद आप लोगों को ये जो छोटी वाली ये है ये ले जाकर जोड़ेंगे तभी ना टी होगा। तो ये जो टे है इसी में ले जाकर ये छोटी ये पूरा का पूरा ले जाकर ऐसे जोड़ देंगे। यहाँ पर टी जो है ये छोटी ये जो है अपना शकल चेंज कर इस तरह रूप नहीं लेगी। क्यों? क्योंकि ये दोनों अलग अलग है, टी अलग है, वी अलग है, दोनों एक में रहता तब मैं ये जो ये है अपना शकल चेंज कर दी, दोनों अलग अलग है, इसीलिए इन दोनों को भी मैं अलग अलग जोड़ रही हूँ। टे में ये जोड़कर सबसे पहले टी बना दी, जिस तरह यहाँ पर बिंदु दिया है उसी तरह आप भी बिंदु दे दीजिए। और उसके बाद से अब वी को जोड़िए, वाव से वह होता है तो वाव से वह, और इसी में ये जो छोटी ये है पूरा पूरा ले जाकर चिपका दीजिए, तो ये हो गया T plus V, T V. ठीक, आगे बढ़िए वी वी. वी वी में सबसे पहला अक्षर बी है, बा को उर्दू में क्या कहते हैं? बे कहते हैं, लिख दीजिए, प्लस बी बनाने के लिए छोटी ए प्लस वी है, व को उर्दू में वाव कहते हैं, प्लस वी बनाने के लिए छोटी है। अब देखिए यहाँ पर टी वी अलग अलग था तो आप यहाँ पर टी को अलग जोड़ रहे थे और वी को अलग जोड़ रहे थे, क्योंकि यहाँ पर टी अलग था वी अलग था। अब यहाँ पर बी वी जो है एक में है, दोनों के बीच में डॉट डॉट नहीं है, तो ये जो है बी वी इन सबको एक साथ जोड़ेंगे। सबसे पहले बे का फिफ्टी परसेंट पार्ट उठाइए, बे का फिफ्टी परसेंट पार्ट यानी कि आधा भाग उठा लिए, बे से ब हो गया। अब यहाँ पर ये जो है छोटी ये अपना शकल चेंज करेगी और इस तरह रूप ले लेगी, क्यों? क्योंकि ये दोनों एक में है, बी वी दोनों एक में है। यहाँ पर अलग अलग था इसीलिए ये अपना ये जो छोटी ये है अपना शकल चेंज नहीं की, लेकिन यहाँ पर ये दोनों एक में है, ठीक है। तो बे में ये जोड़कर बी हो गया। अब उसके बाद से ये जो वाव है, वाव से वाह, इसको ले जाकर इसी ये में चिपका देना है। तो देखिए बे में ये जोड़कर बी और वाव से वाह, ये तो बी हो गया, लेकिन हम लोग को बीवी लिखना है ना, यानी कि छोटी ये, वाव में छोटी ये जोड़ना पड़ेगा, तो वाव में छोटी ये बस ले जाकर चिपका दीजिए। तो देखिए बे में ये जोड़कर बी और वाव में ये जोड़कर वी, तो बी वी, देखिए इस तरह लिखा जाएगा बी वी। तो ये था दो अक्षर से मिलकर बने सभी तरह के ई मात्रा वाले शब्द, जिसमें सभी तरह के आप लोगों को शब्द देखने को मिलेंगे। कुछ ऐसे शब्द थे जिसके पहले वाले अक्षर में ई की मात्रा थी और दूसरे वाले अक्षर में आ की मात्रा थी। कुछ ऐसे शब्द थे जिसके पहले वाले ही अक्षर में ई की मात्रा थी, दूसरे अक्षर में आ की मात्रा नहीं थी। कुछ ऐसे भी शब्द थे जिसके पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा थी लेकिन दूसरे वाले अक्षर में ई की मात्रा थी। और कुछ ऐसे भी शब्द थे जिसके पहले वाले अक्षर में आ की मात्रा नहीं थी, सिर्फ लास्ट वाले अक्षर में ई की मात्रा थी। तो सभी तरह के शब्द को यानी कि सभी तरह के लफ्ज़ को मैं आप लोग को लिखना और पढ़ना बता दी। I think आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो इससे रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, ठीक है। और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है एंड सब्सक्राइब कर लेना है चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।